अयोध्या में रामलला के साथ भारत का स्वल लवट के आया है और संपूर्ण विश्व को त्रासदी से राहत देने वाला एक नया भारत खड़ा होके रहेगा इसका प्रतीक आज का कारिक्रम बन गया है ऐसे समय में आपके उत्सा का आपके आनंद का वरणन कोई नहीं कर सकता हम यहां पर अनुभव कर रहे हैं पूर्ण देश में यहीं वातावरण है चोटे-चोटे मंदिर के सामने दूर दर्शन पर इस कारिक्रम को सुनने वाले हमारे समाज के करोड़ों बंधु वहां पहुच ना पाए ऐसे घरगर के अमारे नागरिक सज्जन माता भगिनी सब भाव विवहोर है सब में आनंदा है सब में उत्सा है और ऐसे समय में जोश की बातों में थोड़ी सी होश की बात करने का काम मुझे ही दिया जाता है आज हमने सुना कि इस प्राण प्रतिष्ठा महुत्सों में पधारने के पूर्व प्रधान मंत्री जी ने कठोर व्रत रखा जितना कठोर व्रत रखने को कहा था उससे कई गुना अधिक कठोर व्रता चरण उन्होंने किया मेरे पुराना उनसे परिचय है मैं जानता हूँ वो तपस्वी है ही परन्तु वो अकेले तब कर रहे हम क्या करेंगे अयोज्या में रामलला आये अयोज्या से बाहर क्यों गये थे रामायन में क्यों गये थे बाहर तो अयोज्या में कलह हुआ अयोज्या उस पुरी का नाम है जिसमें कोई द्वंद्व नहीं जिसमें कोई कलह नहीं जिसमें कोई दिविदा नहीं वो हुआ 14 वर्ष वर्वास में गए वो सब ठीक होने के बाद दुनिया के कलह को मिटा के वापीस आए आज रामलला वापस फिर से आए है पास्तो साल के बाद जिनके त्याग तपस्या प्रयासों से ये सोने का दिन आज हम देख रहे सुवर्ण दिवस देख रहे हैं उनका स्मरण प्रान प्रतिष्ठा के संकल्प में हम लोगों ने कहा आपने सुना होगा स्मरण किया उनकी तपस्या को उनके त्याग को उनके परिश्रम को शतबार सहस्त्रबार कोटिबार नमन है रामलला के यहां इस युग में आज के दिन फिर वापस आने का इतिहास जो जो श्रवन करेगा वो राष्ट्र के लिए कर्मप्रवन होगा और उसके राष्ट्र का सब दुखदैन्य हरन होगा ऐसे इस इतिहास का सामर्थ है प्रण्तु उसमें हमारे लिए कर्तवयका आदेश भी है प्रधानमंत्री जी ने तब किया अब हमको भी तब करना है कैसा था जैए क दैविक भाउतिक तपा राम राजन से नहीं कहो ovat इ Bishop प्रिथी चलहिष्वधर्म नियात शूति नीती लगि सब दर्म रतल गंकिलस नरउ नार्लों है गोर्ड़ सब गनग्य पंडित सब ग्यानी सब कुदाण्य नहीं कपट सयानी यग राम राज्य के सामान्य नागरीकों का जो वरणन है हम भी इस गवरों में भारत वर्ष की संताने हैं कोटी कोटी कंथ उसका जैगान करने वाले हमारे है हमको इस प्रकार के विवहार को रखने का तप आचरण करना पड़ेगा हमको भी सारे कलह को विदाई देनी पड़ेगी छोटे-छोटे परस्पर मत रहते हैं छोटे-छोटे विवाद रहते हैं उसको लेकर लड़ाई करने की आदा छोड़ेनी पड़ेगी आखिर है क्या यह बात बताई वो सामान्य नागरिक कैसे थे निर्दंभ प्रामाणिक्ता से आचरण करने वाले केवल बाते करने वाले नहीं और बाते करके उसका अहंकार पालने वाले नहीं थे काम करते थे आचरण करते थे और अहंकार नहीं था ऐसे वो थे और धर्म रत थे याने क्या थे इस पर कठिन भाशा में प्रवचन बहुत लंबा हो सकता है लिकिन थोड़े में धर्म के जो चार मूल्य जिनकी चोखट पर धर्म है ऐसा श्रीमत भागवत में बताया है सत्य करुना शुचीता था फस उसका आज हमारे लिए युगानुकूल आचरण क्या है कि तो सत्य कहता ही कि सब घटों में राम है भ्रह्म सत्य है वही सर्वत्र है तो हमको ये जानकर आपस में समन्वय से चलना होगा क्योंकि हम चलते हैं, सब के लिए चलते हैं, सब हमारे हैं, इसलिए हम चल पाते हैं और इसलिए आपस में समन्वय रखकर व्यवार करना ये धर्म का पहला जो पहरे सत्य उसका अच्रन है करुणा दूसरा कदम है उसका आचरण है सेवा और परोपकार सरकार की कई योजनाए गरिबों को रहत दे रहे ही सब हो रहा है लेकिन हमारा भी करता भी है यह सब समाज बांदाओ हमारे अपने बंदु है तो जहां हमको दुख्ध दिखता है पिड़ा दिखती है वहां हम दोड़ जाए सेवा करें दोनों हाथों से कमाएं अपने लिए न्यूनतम आवश्चक रखकर बाकी सारा वापस दे सेवा और परोपकार के माध्यम से यह करुणा का अर्थ आज है शुचिता पर चलना है यहने पवित्रता होनी चाहिए पवित्रता के लिए संयम चाहिए अपने को रोकना है सब अपनी इच्छा है सब अपने मत सब अपनी बाते ठीक होंगी ही ऐसा नहीं और होगी तो भी अन्यों के भी मत है अन्यों की भी इच्छा हैं और इसलिए अपने आपको सायम में रखते हैं तो सारी पुर्थवी सब मानवों को जीवित रखेगी कांडी जी कहते थे रखीद ऋच्वी तो लगने कर ना सायम में रहना और अनुशासन पालन करना अपने जीवन अनुषासद अंधे ARE एका पने कुटूम्ब में अनुशासन रहना, एका पने समाज में अनुशासन रहना, सामाजिक जीवन में नागरिक अनुशासन का पालन करना भगिनी निवेदिता कहती थी कि स्वतंत्र देश में नागरिक सम्वेदना रखना और नागरिक अनुशासन का पालन करना यही देशभक्ति का रूप है इससे जीवन में पवित्रता आती है और तपस का तो मूर्तिमान उदारन आपके सामने आज दिया गया व्यक्तिकत तपस तो हम करेंगे सामुहिक तपस क्या है संगच्छद्वम संवदद्वम संवो मनावसी जानता हूं हम साथ चलेंगे बोलेंगे आपस में उसमें से एक सहमतिका संवाद निकालेंगे एक कही भाषा बोलेंगे वह वाणी मन मचन कर्म समन्वित होगा और मिलके चलेंगे अपने देश को विश्व गुरु बनाएंगे यह तपस हम सब को करना है पास्सों वर्षों तक अनेक पीडियों ने लग कर परिश्रम करके प्राणों का बलिदान देखे खून पसीना बहा कर आज यह आनंद का दिन सारे राष्ट्र को उपलब्द करा दिया उन सब के प्रति हमारे मन में कृतग्यका है मैं यहां बैठता हूं तो मेरे मन में विचार आता है कि मुझे बिठाया मैंने क्या किया वो तो जो उन्होंने किया उसका प्रतिनीदी भी मुझे बनाया गया है उस प्रतिनीदी के नाते मैं यह अवदान स्विकार करता हूं और उनी को अरपन करता हूं परन्तु उनका ये व्रत हमको आगे लेके जाना है जिस धर्मस्थापना विश्व में करने के लिए राम का उतार हुआ था उस धर्मस्थापना को अनुकूल स्थिती अपने आचरण में अपने देश में उत्पन्न करना यह अपना करतव्य बनता है राम लला आये हैं हमारे मन को अलादित करने के लिए उत्षा ही करने के लिए प्रेणना देने के लिए साथ साथ इस करतव्य की याद दिला कर उसमें कृति प्रवन करने के लिए आये हैं उनका आदेश सर पे लेके हम यहां से जाए सब लोग तो यहां आ नहीं सके लेकिन वो सुन रहे हैं विश्वगुरु भारत का निर्मान भी पूरा हो जाएगा इतनी क्षमता हम सब की है इसका मैं एक बार स्मरण देता हूँ आप सब को धन्यवाद देता हूँ और मेरे चार शब्द समाप्त करता हूँ